प्राचीन काल से ही भारतिय समाज में ब्रहामनों का महुत रहा है धर्म गरंथों में ब्रहामनों को धर्म की मूर्ती सबका कल्यान करने वाला और मुक्ष का मार्क प्रस्रस्त करने वाला बताया गया है ब्रहामन सदेव समाज का पत्र परदर्सक रहा है इसलिए हर युग में ब्राह्मनों का सम्वान किया गये लेकिन ब्राह्मनों की आलोचिणा करने वालों की संख्या प्रहामन को पाख़ंडी होने का अरूप लगाने वालों को यहां कि वास्ताव में विनवरता का जूटा दिखाबा करते हैं लेकिन वास्तव में सोसक हैं जो केवल अपने लाब की प्रभा करते हैं बहुत से लोग भारती समात में ब्रहामनों के वरचस को जाती बात से जोड़ते हैं ब्रहामनों को पकंडी मानने वालों को कहना है कि भारत में जाती विवस्था की उत्पत्ति और विकास ब्रहामनों नहीं किया है ब्रहाम पर आरोप लगता आया है कि ब्राहमन कर्म कानो पूजा पाठ के नामबठकते हैं, ब्राहमनों ने कई यह से नियम बनाये हैं, उन्हों का सीधा प्रभाव लोग एखानपार विभार और समाजिक संबंदो पर बढ़ता है, जिससे गैर ब्राहमनों का सोचन होता है, ब्राहमन वर्ग को भेदभाव और सोचल का सिकार होना पड़ता है ब्रहामन विलोधियों का कहना है कि ब्रहामन अपने पाखंड और धंग से समाज में अंध्विस्वास को बठावा देते हैं इसे समाज में पिछरा बनाता है, ब्रहामनों के आलोचक, सराद, मिर्टू, भोज, पिंडदान, समित, हिंदू धरम के कई कांटों को कुरूती की रूप में देखते हैं, उनके नुसार कृतिरी रिवाज, ब्रहामनों ने अपने फाइद के लिए बनाया है, ब्रहामन यह नहीं, यह एक बहस का विशा है, यह नहीं हम अपने पाठ्कों के विवेक पर छोड़ते हैं,